बेलकुम टू एकसाम बी विशना, तो आज की जो वीडियो का पहला प्रश्ण इसमें पूछा गया है, हिंदी परतीप के संपादक कौन थे? तो इनका नाम हidedख है कि जो पत्रिका है, हिंदी परतीप, इसके संपद्य नहीं हैं तो ये रहे हैं, बाल किश्न भट यहां पर सही बिकल्प भी हो जाएगा ठीक है कई बार ये प्रशन भी बनता है कि जो बालकृष्ण भट्टे किस युग से ये समंधित रहे हैं तो इनका योगदान रहा है भारतिन्दू युग में अधिक ठीक है अगला कुशन है यहाँ पर सुची एको सुची दोग के साथ सुमेलित करना है तो एक तरफ पत्रपत्रिका है और दूसरी तरफ संपादक का नाम है तो यहाँ पर जो हिंदी प्रती पत्रिका होगी इसके रचनाकार होंगे बालकृष्ण भट्ट ठीक है फिर होंगे ब्रामन इसके संपादक रहे हैं प्रतापनायर मिश्र फिर है कभी वच्चन सुधा यह हो जाएगी बारतें दौहरिश्चंदर की और सबसे अंत में है भारत मिट्र इसके संपादक रहे हैं रुद्दरदत तो इस प्रकार यहाँ पर जो सही कोड हो जाएगा तो वो हो जाएगा आपका पिकर्प A अर्थात A का C, दो का D, तीन का A और चार का B अगला कोईश्चन देख लेते हैं इसमें पूछा गया है इन में से कौन सा कथन असत्य हो जाएगा तो यहाँ पर जो असत्य कथन होगा तो वो हो जाएगा विकर्प C यहाँ पर यह जो है भारत मित्र पत्रिका है यह दिल्ली से नहीं कलकता से प्रकाशित हो जाएगा फिर है सदाचार मारतंड इसका जेवपूर से प्रकाशित हो जाएगा अगला कोशन है भारतंड जी के संपाधक्त्म में इनमें से कौन सी पत्रिकान निकलती थी तो यह निकलती थी हरिश्चंदर चंदरी का तो यहाँ पर सही बिकल्प C हो जाएगा अगला कोशन है एक सर्ट इसमें पूछा गिया है इनमें से कौन जा नाटक भारतेंदू जी का नहीं है तो जो यहाँ पर चार बिकल्प दिये गए हैं इनमें जो नील देवी है भारतेंदू हरिश्चंदर का नाटक हो जाएगा अंधेर नगरी यह भी भारतेंदू का है और प्रेम जोगनी यह भी भारतेंदू हरिश्चंदर का हो जाएगा तो जो बिशाख है यह भारतेंदू हरिश्चंदर जी का नाटक नहीं यह आपके जैशंकर परसाद का नाटक हो जाएगा याद अखना है आपने इसे भी ठीक है न यहाँ पर आपको बता दो अगर भी तक आप मारे टेलिग्राम और बर्टसेप ग्रूप के साथ नहीं जुड़े हैं तो आप मारे टेलिग्राम और बर्टसेप ग्रूप के साथ भी जुड़ सकते हो वहाँ पर आपको बहुत सारी महत्पुन चीजे प्रदान की जाती है इसी के साथ अगर अभी तक आपने इस सीरीज के बाकी पार्स नहीं देखी है तो आप उन्हें भी देख सकते हो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या आप इसकी प्लेइलिस्ट में जाकर भी इसके बाकी पार्स देख सकते हो महत्पुन पार्स है आपकी प्रिक्षा के लिए ये प्रशन अबशी बनेंगे ठीक है ना बगला कोशन देख लेते हैं ये है पासट इसमें पूछा गया है इन सुचियों को सुमेलित करते हुए सही बिकल्प का चेहन कीजिए तो एक तरफ नाटक कार दिया गया है और दूसरी तरफ नाटक तो हमें इनका मिलान करना है तो चलिए मिलान कर लेते हैं तो जो भारतिंदु अरिश्चंदर है इनके द्वारा लिखा गया है तो चलिए इनका मिलान कर लेते हैं कहां पर ये मिलान सही हो जाएगा तो यहां पर जो भी कल्प C है ये सही हो जाएगा अर्थात A का C, 2 का A, 3 का B और 4 का D अगला कोशन है 63 सर्टीस में पूछा गया है भीतर भीतर सवरस्चूसे, हंसी हंसी के तन मंधन मों से ये जो पंक्ती है किस कभी की ये बताना है तो जो ये पंक्ती हो जाएगी भारतियंदू अरिश्चंदर की पंक्ती है ये प्रशन important है, अक्सर NTA net की प्रिशा में से पुछा जाता है अगला कोशन है 64 सर्टीस में पूछा गया है भारतियंदू यू की कभियों में से हर गंगा नामक कभीता किसने लिखी है तो सबसे पहले तो आपको ये याद अखना है कि जो कभीता है हर गंगा ये भारतियंदू यू की कभीता है और किसके द्वारा लिखा गया है, ये लिखा गया है प्रताप नरायम मिश्र के द्वारा यहाँ पर जो सही बिकल्प हो जाएगा 64 का तो वो हो जाएगा बिकल्प D अगला कोशन है 65 सर्टीस में पूछा गया है विश्यस्य विश्मौश्दम नाटक के रचना कार हो जाएगे भारतियंदू हरिष्चंदर ठीक है आपको जो ये रचना है इसकी विधा भी आपको याद रखनी है आपके से यह प्रेशन बन सकता है कि जो विशिय से विशमोषदम है ये किस विधा की रचना है तो ये हो जाएए आपकी नाटक विधा की रचना आपको ये याद रखना है इस तरह के प्रेशन अवक्सर प्रिक्षा में बनते हैं अगला कोशन हो जाएगा यहाँ पर निजवाशा उनती एह सव उनती कौमूल यह जो पंक्ती है most important पंक्ती है तो किसकी पंक्ती है यह हो जाएगे बारतिंदू हरिश्चंदर की पंक्ती अगला कोशन है 67 इसमें पुछा गया है हमारो उत्तम भारत देश तो यह जो पंक्ती ह जाता है उसके पर जाती रचना भी हो जाएगी किसकी रचना यह पंक्ती है यह तो यह हो जाएगी राधाचरण गोस्वामी की यहाँ पर जो बिकल्प A है सही हो जाएगा अगला कोशन है 68 इसमें पूछा गया है भारत भारती के रचना कौन थे तो जो रचना है भारत भा यहां से भी प्रश्ण बनता है और यह जो रचना है यह द्वी वेदी युक की प्रमुख रचना के तौर पर जाना जाता है अगला कोशने 69 इसमें पूछा गया है भक्तमाल के रचैता कौन है यहाँ पर भक्तमाल नहीं नभभक्तमाल के रचैता पूछा गया है तो जो नभभक्तमाल है इसके रचनाकार होंगे विकलपटी रादाचरन गोस्वामी ठीक है अगर भक्तमाल की रशनकार के नाम पूछा जाए तो ये हो जाएंगे नावादास अगला कोशन है सतर इसमें पूछा गिया है जो बिशेया संतन तजी ताही मुड लफटात जो नर डारत ममन करी सवान स्वाद सु खात तो ये जो पंक्ती है किस कवी की है या कि दोहा है किस कवी का दोहा है ये तो ये हो जाएगा राधाचन गोस्वामी का यहाँ पर सही विकल्प डी हो जाएगा अगला कोशन है 71 इसमें पूछा गया है भारतिंदु यूग का कौन सा कभी पुष्टी मार्ग में दिख्शित था तो दोस्तों ये प्रशन इंपॉर्टेंट है ये नेक की प्रिक्षा में पूछा गया था एक बार तो इसको आपको याद रखना है तो ये जो संपरदाय है इस संपरदाय में कौन दिख्शित हुए थे तो ये हुए थे आपके भारतिंदु हरिश्चंदर यहाँ पर सही विकल्ब भी हो जाएगा आपके लिए एक प्रिशन छोड़ देता हूँ आपको बताना है भारतिंदु हरिश्चंदर का जनम काल क्या है ठीक है ना ये प्रिशन आपके लिए छोड़ देता हूँ अगला कोशन है सुची ए को सुची दो के साथ मिलाईए तो सुची ए में कभी के बारे में दिया गया है और सुची दो में रचनाकार के बारे में दिया गया है तो चलिए इनका मिलान कर लेते हैं तो जो राधाचरन गोस्वामी है इनकी जो रचना हो जाएगी नवभभक्तमाल इसे हमने अभी देखा था उपर ठीक है इसके पर चाथ बारतिंदो हरिश्चंदर होंगे इनकी रचना हो जाएगी विकल्प्टसी बेशाक महतम्मिय इसके पर चाथ आएगे बद्री नरायन चौधरी प्रेमगन इनकी रचना हो जाएगी सुरियस्तरोत फिर होंगे अम्विकादत व्यास इनकी रचना हो जाएगी गंसवद ठीक है ना फिर से आपको बता देता हूँ जो रचना है सुरी स्त्रोत ये हो जाएगी आपकी बद्री नरायन चौधरी प्रेम गन की फिर जो नवभक्तमाल रचना है ये हो जाएगी आपकी रादाचर्ण गोस्वामी की रचना और बेशक मातम्य है ये रचना हो जाएगी आपकी भारतिंदू हरिष्चंदर की और जो रचना है कंसवद ये रचना हो जाएगी अंबी का दत्वियास की ठीक है इस परकार जो यहाँ पर सही बिकल्प हो जाएगा तो ये हो जाएगा कोड दो इसमें A का B हो जाएगा 2 का C हो जाएगा 3 का A हो जाएगा और 4 का D हो जाएगा अगला कुश्ण ने 73 इसमें पूछा गिया है इनमें से कौन सी प्रवित्ती भारतिंदू युक्की नहीं है यहाँ पर कुछ प्रविर्टियां दी गई हैं तो बताना है कि भारतिंदू की प्रविर्टि इन में से कौन सी नहीं थी तो जो भक्ती भावना थी ये भारतिंदू यूकी माने जाती है प्रक्रिति चित्रन ये भी भारतिंदू यूकी माने जाती है श्रिंगारिक्ता ये भी भारतिंदू यूकी माने जाती है बाकि जो इत्ती ब्रितात्मक्ता है ये भारतिंदू यूकी प्रविर्ति नहीं थी ये आपके द्विवेदे यूकी प्रविर्ति माने जाती है कई बार ये प्रशन पंता है कि जो समस्या पूर्थी थी ये किस यूक की प्रविटि या विशेश्चता वानी जाती है इसको या आपको याद रखना है अगला कोशन है 74 इसमें पूछा गया है तरनी तनुजा तर्ट नमार तरुबर बहुचाए तो जो ये पंक्ती है किस कभी की है प्रमुख पंक्तियों में इसे गिना जाता है तो ये पंक्ती हो जाए बारतियंदू हरिश्चंदर की है एक दिन मैंने अपने community टैप पे इस प्रशन पे पूछा था कि किस की पंक्ती है तो बहुत से बच्चों ने से गलत कर दिया था क्योंकि ये असान प्रशन है इस तरह के प्रशन आपको गलत नहीं करने है क्योंकि यहीं से आपका स्कोर किसी भी बोर्ड में निर्धारित होता है ठीक है आपको प्रतियक प्रशन ध्यान प्रवग देखना है यहाँ पर वीडियो में देखने के लिए तो आपको यह प्रेशन बहुती असान लग रहे होंगे प्रन्तु जब प्रिक्चा में आप बैठते हो तो इस तरह की प्रेशन यह आपको उपर से निचे ला देते हैं इसलिए आपको यह प्रेशन ध्यान पर पर देखने हैं और इनके नोटस भी बनाने हैं ठीक है अगला प्रेशन देखते हैं यह 75 इसमें पूछा किया है इन में से कौन सी प्रविती भारतिन्दू काल की है तो देखिए दोस्तों इसको मैंने अभी आपको बताया था कि कौन सी प्रविती भारतिन्दू काल की है तो इसमें जो सही बेकलफ हो जाना था तो यह समस्या पूरती है यह भारतिन्दू काल की है बाकी भाषा की लक्षनिक्ता ये भारतिन दुकाल की ना होकर द्विवेदी यूग की है इसके परशाद जो इतनी ब्रितात्मकता है तो ये भी द्विवेदी यूग की हो जाएगी और जो संस्कृत बर्ण बृत्यों का प्रियोग यह भी द्विवेदी यूग का होगा कियोंकि इस समय खड़ी बॉली का प्रियोग किया गया था तो फिर नोंने संस्कित बर्णों को भी अपने भाषा में प्रियोग में लाना शुरू कर दिया था ठीक है जो समस्या पूर्ती है यह भारतियन द्विवेदी की ही प्रियोग की ही प्रियोग माने जाती है अगला कुशने यह ब्यारी तवे बदलेगी कचू पीः जब पूछे ही पीब कहा यह पंक्ती भी प्रसिद है तो यहाँ पर जो सही बिकल्ब हो जाएगा किसकी पंक्ती हो जाएगी यह तो यह हो जाएगी प्रताब नरायन मुश्र की बंक्ती यहाँ पर सही बिकल्ब भी हो जाएगा अगला कुछन है स्तत्तर इसमें पूछा गया है समस्या पूर्ती सर्वस्व तो जो ये रचना है समस्या पूर्ती सर्वस्व नामक गरंत के रचनाकार कौन है तो ये हो जाएंगे बिकल्प सी अंबिकादत प्यास सी बिकल्प यहाँ पर सही हो जाएगा तो गाइज यहाँ पर आप हमारी टीम द्वारा लॉंच कीगी पीडियाफ को भी ले सकते हो यह जितनी भी पीडियाफ हैं यह सभी उत्कृष्ट श्रेनी की है इनमें सिर्फ उन्ही प्रशनों को शामिल किया गया है जो पिछली प्रिक्षाओं में पुछे गए हैं इस नजरेये से यह आपकी आगामि प्रिक्षा के लिए बहुत ही लाबदाइक होने वाली है यहाँ पर आपको दो पीडियाफ दी जाएंगी इनमें जो पहली होगी उसमें आपको दस मौक टेस्ट दे जाएंगे यह सभी बहुत ही अच्छे होंगे और जो दूसरी होगी इसमें आपको एकजार प्लस प्ल्लाइनर प्रिक्षाओं में जो पहले तो सबसे पहले तो आपको इसका नाम याद रखना है कि जो अग्य है इनका पूरा नाम था सच्चेदानन्द, हिरानन्द, बातसे आयन, अग्य है ठीक है तो इनका जो उसमें आना जाता है यह प्रियोगबाद हो जाएगा फिर थे सुमित्र नंदन पंथ, तो यह चायवाद के प्रमुक स्तंबो में से एक थे, फिर है अयोद्यासी उपाद्याय हरी ओद, तो यह दूइबेदी यूग के कवी थी, ठीक है ना, फिर है प्रताप नरायन मिश्र, यह भारतें दू यूग के कवी थी, एक बार फिर से बता देता हूँ, अग्य हो जाएंगे प्रियोगबाद के, सुमित्र नंदन पंथ हो जाएंगे, छायवाद के, हरी ओद्यजी हो जाएंगे, ब्विवेदी यूग के और प्रताप नरायन मिश्र हो जाएंगे, भारतें दू यूग के, ठीक है, तो इस परकार जो यहाँ प अच्छा प्रशन है दोस्तों, बहुत वारे यह प्रशन रिपीट हो जाता है, तो जो शुकुंतला नाटक थी, इसके रचनाकार थे, राजा लक्षमन सी हैं, अगला कोशन है, एटी इसमें भी सुमिरित करना है, एक तर्फ नाटकार दिया गया है, और दूसरी तर्फ ना थे, इनके नाटक का नामे मादा कैक्टस, और मोहन राकिश इनके नाटक का नामे अशार का एक दिन, तो इस परकार यह मिलान हो जाता है, फिर से आपको बता दूँ, जो अंधेर नगरी है, यह रचना या नाटक भारतिन्दू का हो जाएगा, फिर जो जेशंकर प्रसाद का नाटक हो जाएगा, सकंद गुप्त, मोहन राकिश का हो जाएगा, अशार का एक दिन, और रक्षमी नरायन लाल का हो जाएगा, मादा कैक्टस, आपके लिए एक प्रशन छोड़ देता हूँ, एक नाटक या रचना है, उसका नाम है मिस्टर अभीमन्यू, आपको बतान है, वो रचना किसकी है, उसके रचनाकार का नाम आपको बताना है, ठीक है, आपके लिए आज मैंने दो प्रशन छोड़े हैं, इन दोनों प्रशनों का उत्तर मैं चाहता हूँ, कि आप कमेंट बॉक्स में अवशिय कमेंट कीजिएगा, अगला कोशन है, 81, इसमें पूछा में से पूछा गिया है, विप्राचिन और नवीन का योग इस धंक से करते थे कि कहीं से जोड़ नहीं जान पड़ता था, भारतिंदु यूकि कव्यों के बिशे में ये टिपनी किसकी है, इपॉर्टेंट टिपनी हैं दोस्तों, ये हुजागी, अचारे रामचंदर शुक किया गया है, एक वार इसका प्रकाशन किया गया है और दूसरी वार इसका संशोधन किया गया है, दो तितिया आपको ये बतानी है कि कौन-कौन सी वे तितिया है, अगर एक भी आपको आती हो तो अबश्य बताईएगा, अगला कुशन 83 इसमें पूछा गया है भारत बारा मासा की रचईता इन में से कौन है तो जो रचना है भारत बारा मासा इसके रचनाकार का नाम हो जाएगा राधा कृष्ण दास सही विकल्प यहाँ पर भी हो जाएगा अगला कृष्ण देख लेते हैं यह है 84 इसमें पूछा गिया है जगरना दास रतनाकर पुली हिंदी के परसार में मत्पून भूमी का अधा की है अगला कृष्ण है 85 इसमें पूछा गिया है मद्यपरदेश की विजेगड़ रागवगड़ रियास्त के राजकुमार कौन थे तो जो जो विजे मद्यपरदेश की एक रियास्त है बिजे रागवगड क्या नाम है बिजे रागवगड इसके राजकुमार के बारे में हमें बताना है कि इसके राजकुमार कौन थे तो यह थे ठाकुर जग महोंसी सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ अगला कोशन है 86 इसमें पूछा गया है हो हो होरी हो हो होरी यह कब बेकृती किसकी है तो यह हो जाएगी अम्बेकादत भियास की यहाँ पर सही विकल्प ए हो जाएगा अगला कोशन है 87 इसमें पूछा गया है लकूकती शतक के रचाईता कौन थे तो जो रचना है लकूकती शतक इसके रचाईता के बारे में हमें बताना है कि यह कौन थे तो यह हो जाएगा बिकल्प भी परता अपना राएग मुशर अगला कोशन है 88 इसमें पूछा गया है कानपूर के रसिक समाज से किस कभी का सबंद रहा है सबसे पहले तो आपको का सबंद रहा है रसिक समाज से कानपूर के थे जो तो यह हो जाएगे परताब नाइन मिशर सी सही बिकल्प हो जाएगा यहाँ अगला कोशन है 89 इसमें पूछा गया है रितु सहार एवं मेगदूत का ब्रजभाशा में किसने अनुवाद किया है तो यह किया गया है जगमोहन सीह के द्वारा कौन-कौन सी रचना है यह रितु सहार और मेगदूत इन दोनों का ही ब्रजभाशा में काब्यान वाद किया गया है जगमोहन सीह के द्वारा यहाँ पर C, D सही भी कल्प हो जाएगा अगला कुशने 90 इसमें पूछा गया है नागरी नीरद नामक सपताहिक पत्रिका के संपादक कौन रहे है तो जो रचना है नागरी नीरद रचना नहीं पत्रिका है इसके संपादक रहे है प्रेमगन जी क्या नाम है इनका पूरा बद्रि नरायन चौदरी प्रेमगन कई बार यह प्रेशन भी बनता है कि जो प्रेमगन नाम से कौन रचना करते थे तो यह थे बद्रि नरायन चौदरी ठीक है अगला कोशन है 91 इसमें पूचा गया है हिंदी नबजागरन को हिंदू जाती का नबजागरन किस आलोचक ने माना है क्या है हिंदी नबजागरन को हिंदू जाती का नबजागरन किस ने माना है तो हिंदी नबजागरन को हिंदू जाती का नबजागरन माना गया है डॉक्टर रामिला श्रमा की दोरा यहाँ पर जो सही विकल्प भी हो जाएगा अगला कोशने 92 इसमें पुछा गया है भारतेंदु बावु हरिश्चंदर ने कुल कितनी काब्बेकृतियों की रचना की है तो यहाँ पर पुछा गया है काब्बेकृतियों टोटल रचना है नहीं दोस्तों काब्बेकृतियों सिर्फ तो यह हो जाएगे 70 यहाँ पर सही विकल्प C हो जाएगा इनके द्वारा कुल 70 काब्बेकृतियों की रचना की गई है अगला कोशने 93 इसमें पुछा गया है कौन सा हिंदी कवी अबर उप नाम से उर्दू में कवीता लिखता था किस नाम से अबर उप नाम से और किस भाषा में उर्दू में तो यह हो जाएगे D प्रेम घंजी अगला कोशन हो जाएगा 94 इसमें पुछा गया है बिहारी के दोहों को कुंडलियों में विस्तार करने का श्री किस कवी को दिया जाता है तो यह अंबिकादत प्यास को दिया जाता है जो बिहारी के दोहे थे इसको कुंडलियों में विस्तार दिया था अंबिकादत पियास के द्वारा यहां पर सही बिकल्प A हो जाएगा अगला कोशने 95 इसमें पूछा गिया है कुपजा 25 किस कभी की रचना है तो ज़े रचना हो जाएगी कुपजा 25 इसके रचनाकार हो जाएगे नबनित चत्रुवेदी तो पीछे हमने इसके वारे में पढ़ा था कि ये किस रचनाकार की गुरू थे तो जगरना दास रतनाकर जो कभी है इनके ये गुरू थे नबनित चत्रुवेदी अगला कोशने 96 इसमें पूछा गिया है रहीम के दोहों पर कुंडलिया किसने बनाई थी तो जो रहीम के दोहे थे इस पर कुंडलिया बनाई गी थी किसके दोहा बनाई गी थी तो ये बनाई गी थी राधाकरिशन दास के दोहा यहाँ पर सही भी कलप सी हो जाएगा अगला कोशने 97 इसमें पूछा गिया है किस पत्रिका का नाम बदलकर हरिश्चंदर चंदरिका कर दिया गया था तो जो पत्रिका है ये कौन सी होगी पत्रिका तो ये हो जाएगी हरिश्चंदर मैगजीन ठीक है और कई बार ये प्रेशन भी बनता है कि इसके संपाद कौन थे तो ये थे बारतेंदू हरिश्चंदर आपको हरिश्चंदर से याद रखना है कि किसी पत्रिका है ये अगला कोशन है 98 इसमें पूछा गया है 1857 की राज्य करांती का नित्रित्व किसी सिपाही ने किया था तो ये किया गया था मंगल पांड़े की द्वारा D सही बिकल्प यहाँ पर हो जाएगा अगला कोशन है यहाँ पर 99 इन में से कौन सा लेकक आगरे का निवासी था तो जो ये राजा लक्षमन सी हैं थे इनका सुर्ण आगरा से रहा है सही बिकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा अगला कोशन है कलकत्ता के फोर्ट विलियम कॉलेज में इन में से कौन कारे रत था तो यहाँ पर जो सही बिकल्प हो जाना है तो यह हो जाएगे ललो जिलाल सही बिकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा अगला कोशन है 101 इसमें पूछा गया है निमन नाटकों को आरोही रचना कालकरम से ब्यवस्तित कीजिए तो यहाँ पर सही बिकल्प हो जाएगा बिकल्प भी सबसे पहले अंधेर नगरी नाटक आएगा फिर अजास्चत्रू फिर अशार का एक दिन और सबसे अंत में कल्प तरू ठीक है ना सही बिकल्प यहाँ पर भी हो जाएगा